ऐसा कोई युद्ध नहीं है जिसको रावण ने जीता हो। और जीतने के बाद में उनकी रानियों को और उनकी बेटियों को अपनी रखेल ना बनाया हो या फिर उनके साथ में कुकर्म ना किया हो। लेकिन इतिहास दोहराता है और यही तब हुआ जब रावण की बहन के साथ में कोई दूसरा कुकर्म कर गया। तो आइए सुनाता हूं आपको एक रामायण का छोटा सा किस्सा। एक दिन रावण महीनों के बाद में युद्ध यात्रा से जब घर पे लौटा तो मंदोदरी उस पर बरस पड़ी। रावण ने जब पूछा तो कहा कि तुम्हारे कर्मों की जो सजा है वो तुम्हारी बहन को मिली है। एक राक्षस आया था, पहले उससे कुकर्म किया और फिर उसे उठा कर ले गया। और तुम्हारी लंका में ऐसा कोई मनुष्य नहीं था जो उसे रोक सके, इतनी ताकत किसी में नहीं थी। अब तुम्हारे किए के चलते उस बेचारी अबला पर यह विपदा आन पड़ी है। तो रावण जो था वो गुस्से से तिलमिला उठा कि भैया मेरे होते हुए, इतना शक्तिशाली पुरुष होते हुए किसकी हिम्मत पड़ गई जो मेरी लंका में आकर मेरी बहन के साथ में आकर ऐसी चढ़ाई कर दे, ऐसा कुकर्म कर दे और फिर बाद में उसको उठा के भी ले जाए। तो रावण फटाफट उसके पीछे लग गया और पीछे चलते चलते वो जैसे उसने चढ़ाई के बाद में पहुंचा मथुरा। तो वो जो राक्षस था असल में उसका नाम था लवणासुर। अब जो राक्षस लवणासुर था उसको कोई इसलिए नहीं हरा पाया था क्योंकि उनके जो पिताजी थे उनको शिवजी की तरफ से एक वरदान प्राप्त अस्त्र था। तो जो अस्त्र उनके हाथ में रहेगा, जिसके भी हाथ में रहेगा, वो अजय रहेगा, उसको कोई भी नहीं हरा सकता। तो लवणासुर ने अपने पिताजी का जो हथियार था उसको हाथ में लेते हुए फिर वो उसकी बहन के साथ में उसने कुकर्म किया और वहां से उस बहन को उठा के ले गया। अब रावण ने उसको युद्ध की चुनौती दे दी। अब दोनों के बीच में जैसे ही युद्ध होने वाला था, इसी बीच में रावण की बहन आ गई और उसने युद्ध रोकने को बोल दिया। तब रावण ने पूछा कि भैया क्यों आपके साथ तो कुकर्म हुआ और उसके बावजूद आप मेरे को रोक रही हो इसको मारने से? तो उसने बताया कि नहीं, लवणासुर ने कुकर्म तो किया लेकिन उसने बाद में मुझे अपनी पत्नी स्वीकार कर लिया है और मैंने भी उसे अपना पति स्वीकार कर लिया है। और बाद में उन दोनों ने शादी भी कर ली थी। उसके बाद में जो ये राक्षस था लवणासुर और रावण, दोनों ने आपस में संधि कर ली। दोनों आपस में बहुत अच्छे मित्र हो गए और होने के बाद में उन्होंने बहुत सारी लड़ाइयां साथ में मिलकर लड़ी। अंत के अंदर शत्रुघ्न जो थे उन्होंने इस मनुष्य का, इस लवणासुर का वध किया, वो भी बड़ी मुश्किल से।